प्रदेश सरकार कैबिनेट में मेडिकल कॉलेज में प्रशासक की नियुक्ति करने का प्रस्ताव लाने जा रही है, जिसके विरोध में मध्य प्रदेश के सभी 13 मेडिकल कॉलेज में डॉक्टर्स काम बंद हड़ताल करेंगे। 22 नवंबर से होने वाले इस आंदोलन में डॉक्टर्स के साथ नर्स और मेडिकल स्टाफ भी शामिल होगा। ये सभी मेडिकल कॉलेज में प्रशासक की नियुक्ति का विरोध कर रहे हैं, जिसको लेकर सोमवार को सबसे पहले ये सभी मेडिकल कॉलेज के डॉक्टर्स काली पट्टी बांधकर विरोध करेंगे।
नमस्कार, मैं डॉक्टर सुनील अग्रवाल आज आप सबके बीच उपस्थित हूं यह बताने के लिए कि मध्य प्रदेश में जहां राजधानी में वरिष्ठ चिकित्सक डायरेक्टर मेडिकल एजुकेशन के ऊपर कमिश्नर मेडिकल एजुकेशन एक IAS है, वहीं राज्य के प्रत्येक मेडिकल कॉलेज का अध्यक्ष एक IAS commissioner है। उसके बावजूद भी चिकित्सकीय व्यवस्थाएं बिगड़ी हुई नजर आ रही हैं। तब एक जूनियर राज्य प्रशासनिक अधिकारी को पद सृजन कर उस पर बैठाने का प्रारूप तैयार किया जा रहा है। देश के प्रत्येक नागरिक और राजनेताओं की तरह हम भी चिंतित हैं कि जनता बेहतर स्वास्थ्य व्यवस्थाएं एवं चिकित्सकीय लाभ शासकीय मेडिकल कॉलेजों में प्राप्त करे। इस बात से हर पल प्रदेश का हर चिकित्सक चिंतित भी है और चिंतन भी करता रहता है। हम जानना चाहते हैं कि विगत वर्षों में प्रदेश की स्वास्थ्य व्यवस्थाएं क्यों बिगड़ी, क्यों नहीं सुधर पाई और आगे कैसे सुधारी जा सकती हैं। इसके लिए सभी स्वास्थ्य व्यवस्थाओं से जुड़े लोगों को चिंतन, मनन और मंथन करने की आवश्यकता है, न कि एक हवाई ख्याल से पैराशूट की तरह एक जूनियर राज्य प्रशासनिक अधिकारी अथवा IAS officer को मेडिकल कॉलेजों में बिठा दिया जाए, जिनके आने वाले दुष्परिणामों पर भी विचार किया जाने की आवश्यकता है और जो NMC के रेगुलेशंस के भी विरुद्ध है। हमारा मानना है कि कोई भी ऐसा प्रस्ताव लाने से पहले मध्य प्रदेश की प्रोग्रेसिव मेडिकल टीचर्स एसोसिएशन और चिकित्सा जगत से जुड़ी सभी संस्थाओं को बुलाकर चर्चा करने की उपरांत ही ऐसे प्रस्ताव को आगे बढ़ाया जाए, जिससे अनावश्यक उत्पन्न होने वाली संभावित अप्रिय स्थिति से बचा जा सके। धन्यवाद।
दोस्तों, मेरा नाम है प्रोफेसर डॉक्टर सर्वेश जैन और मैं आपको बता दूं अभी की ताज़ा तरीन अपडेट वो ये है कि मध्य प्रदेश शासन कैबिनेट में एक प्रस्ताव रखने जा रहा है अगले 2-3 दिनों में, और वो प्रस्ताव है मेडिकल कॉलेज में डीन और सुपरिंटेंडेंट के ऊपर एक डिप्टी कलेक्टर, SDM अथवा राजस्व का कोई अधिकारी बिठाने के। तो हम बात करते हैं 1947 के। 1947 के पहले जो हमारे देश में लोग राज करते थे उनके साथ बस ये प्रॉब्लम कि they were very devout Christian, वो बहुत अच्छे इंसान थे, दयालु लोग थे, लेकिन उनके मन में एक विशिष्टता का एहसास रहता था कि ये काले हिंदुस्तानी अलग हैं और हम लोग कुछ विशिष्ट लोग अलग हैं।
आज़ादी के बाद वो विशिष्टता का एहसास पहुंच गया राजस्व विभाग के अधिकारियों के पास, और आप देखते होंगे कि बड़े ही बदमिजाज होते हैं जो हमारे राजस्व के अधिकारी रहते हैं, जिनका प्राइमरी काम होता है भू राजस्व व्यवस्था देखना, भूमि बंदोबस्ती देखना और राज्य के लिए टैक्स कलेक्ट करना। तो उनको हर विधा का विशेषज्ञ मान लिया जाता है, हर जगह उनको बिठा दिया जाता है। ये मान लिया जाता है कि ये माँ के पेट से सारी विद्याएं सीख के आए हैं। हमें ऐसा लगता है कि ये गलत है। चूँकि मेडिकल कॉलेज शिक्षा का केंद्र होते हैं, इसलिए डिप्टी कलेक्टर बैठाने का कोई मतलब नहीं है। इनको खसरा खतौनी और B1 E1 और तौजी इकट्ठी करने में व्यस्त रखे सरकार। मेडिकल कॉलेज में एकेडमिक्स का वातावरण रहता है, हम पढ़ने पढ़ाने का, शोध का और शिक्षा का काम करते हैं। तो ये मेडिकल कॉलेज की रोज की गतिविधियों में दखलंदाजी देने के लिए जो ये साजिश है, इसका हम पूरे तरीके से मुखालफत करेंगे और हम चाहेंगे कि आप भी मुखालफत करो, क्योंकि मध्य प्रदेश में मेडिकल शिक्षा के साथ, चिकित्सा शिक्षा के साथ बहुतेरे प्रयोग पहले ही हो चुके हैं। तो कृपया मेडिकल कॉलेज को गिनी पिग या लेबोरेटरी एनिमल या प्रयोगशाला समझना बंद करें और कम से कम ये भू राजस्व और रेवेन्यू के अधिकारियों को मेडिकल कॉलेज से दूर रखा जाए। कि शिक्षा का पैरोकार होने के नाते मेरी ये उम्मीद है आपसे। शुक्रिया।
नमस्कार, मैं डॉक्टर पुष्पेंद्र शुक्ला, सचिव medical teachers association medical college Rewa. हमें ये पता चला है कि मध्य प्रदेश सरकार कैबिनेट में कुछ ऐसा प्रस्ताव लाने वाली है जिसमें प्रशासनिक अधिकारियों की नियुक्ति मेडिकल कॉलेज के स्तर पर की जाएगी। इस निर्णय का क्या औचित्य है और पता नहीं ये प्रशासनिक अधिकारी किस प्रकार का कमाल करेंगे, ये तो समय ही बताएगा, परंतु ये निर्णय पूर्णतः अनुचित है और इस निर्णय के विरुद्ध में हम सभी मेडिकल टीचर्स आंदोलन के लिए विवश होंगे और इस आंदोलन में प्रदेश के समस्त 13 मेडिकल कॉलेज के मेडिकल टीचर्स साथ में हैं। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं डॉक्टर प्रवीण सिंह बघेल, अध्यक्ष मेडिकल टीचर्स एसोसिएशन ratlam. हमारे संज्ञान में एक बात आई है कि 22 नवंबर 2022 यानी आने वाले मंगलवार को कैबिनेट की मीटिंग में मध्य प्रदेश के समस्त चिकित्सा महाविद्यालय में प्रशासनिक अधिकारियों की नियुक्ति से संबंधित चर्चा होने वाली है।
इस प्रकार की कवायद पहले भी हो चुकी है, जिसका मध्य प्रदेश के समस्त चिकित्सा महाविद्यालय एवं समस्त चिकित्सा जगत ने पुरजोर तरीके से विरोध किया है। इस बार भी हम पुरजोर तरीके से उसका विरोध करते हैं, क्योंकि यदि प्रशासनिक अधिकारी होना ही एकमात्र काबिलियत है किसी संस्था को अच्छे से चलाने की, तो मध्य प्रदेश या यूं कहें भारत के समस्त सरकारी संस्थान आज विश्व स्तर के होना चाहिए थे, किंतु ऐसा नहीं है। और आज जो एकमात्र विभाग है चिकित्सा शिक्षा विभाग, जिस विभाग में अभी तक प्रशासनिक अधिकारियों का दखल नहीं था, ये बहुत अच्छी तरह से चल रहा था, आज उसमें भी प्रशासनिक अधिकारियों की दखल करने की कोशिश की जा रही है। मैं सरकार से निवेदन करना चाहता हूं कि वो आईएएस के बहकावे में ना आए, प्रशासनिक अधिकारियों के बहकावे में ना आए एवं चिकित्सा शिक्षा विभाग को वो जिस हालत में है उस हालत में छोड़ दें। तथा मैं मध्य प्रदेश के समस्त चिकित्सा शिक्षा विभाग चिकित्सक वर्ग से निवेदन करना चाहता हूं कि वे आएं और मेरे इस विरोध में मेरा साथ दें। धन्यवाद।